हेलो बच्चों, आज का जो वीडियो है that is about the update from CBSE। तो CBSE ने क्लास नाइन टू क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर कुछ अपडेट जारी की है और उसी अपडेट के बारे में मैं ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आपको भी इस अपडेट की फुल इन्फॉर्मेशन हो, सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हों। तो देखिए, जो बिग अपडेट है central board of secondary education की तरफ से, that is for the exam pattern for class nine to class twelfth. मतलब जो भी अपडेट होगा, जो भी चेंजेस आएंगे एग्ज़ाम पैटर्न में, वो नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास के लिए होंगे। ठीक है, पहला पॉइंट तो ये क्लियर है, मतलब अप टू एट्थ जो भी पैटर्न है वो एज इट इज़ फॉलो होगा फिलहाल के लिए। अब ये जो चेंजेस हैं, it is in the form of OBE। आप बहुत सुन रहे होंगे अभी OBE। So OBE is open book exam pattern. तो CBSE ये विचार कर रहा है कि क्लास नाइन टू ट्वेल्थ के लिए जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो OBE रखा जाए, open book exam pattern CBSE लागू करना चाहता है। कब लागू होगा, कब इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, अभी ये कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है। बट यदि आ, इसको अप्लाई किया जाता है तो बच्चों पर से जो एग्ज़ाम का स्ट्रेस है वो कम हो जाएगा। देखिए, <coughs> जो OBE pattern है एग्ज़ाम का, इसका क्या मीनिंग होता है। तो देखिए, Open Book Exam में जो स्टूडेंट्स हैं वो बुक और अपने जो रेफरेंस नोट्स हैं वो लेकर जा, जा सकते हैं और उसमें से आंसर्स फाइंड करके वो अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा सपोर्टिंग सिस्टम होगा हमारे स्टूडेंट्स के लिए आ, कि Open Book Exam में उनके पास बुक एंड नोट्स अवेलेबल होंगी और वो उसमें से अपने आंसर्स लिख सकेंगे। लेकिन यहाँ मैं आपको बाकी इन्फॉर्मेशन भी दूंगी, बट यहाँ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आ, ये पैटर्न भले ही आ जाए आपका एग्ज़ाम में, Open Book Exam pattern आ जाएगा, तो इससे जो CBSE का जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है वो भी चेंज होगा। और मैं जहाँ तक समझ रही हूँ तो जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो नॉलेज बेस्ड होगा, वो एनालिटिकल, लॉजिकल और एप्लीकेशन बेस्ड हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि कॉपी पेस्ट को CBSE भी सपोर्ट नहीं करेगा। हमारा जो central board of secondary education है वो कभी भी ऐसे कॉपी पेस्ट वाले सिस्टम को सपोर्ट नहीं करेगा। तो आपको more knowledgeable, more analytical, logical and application based आपको नॉलेज गेन करना होगा। और जिसमें हमारा ये जो चैनल है DNA classes by namita tiwari आपकी, आपको फुल सपोर्ट करता है। चैनल पर जाइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि आप फ्यूचर में जो चेंजेस आने वाले हैं आपके एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर, आपके, आपके रिजल्ट्स को लेकर, वो आप उसके लिए आज से ही तैयार हो पाएँ। चलिए अब बात कर लेते हैं फिर से कि ये जो आ, चेंजेस हैं, OBE जो पैटर्न है, वैसे तो नाइन टू ट्वेल्थ बोला जा रहा है, लेकिन फ़िलहाल ये एप्लीकेबल होगा एज अ पायलट प्रोजेक्ट इसको लॉन्च किया जा रहा है और अभी कुछ, अ, प-, कुछ ही स्कूल्स में इसको अप्लाई किया जाएगा, लागू किया जाएगा और बाद में यदि ये सक्सेसफुल होता है, इसकी स्टडी की जाएगी, एनालाइज किया जाएगा OBE के इफ़ेक्ट्स को या OBE कितना इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स हैं, और उसके बाद ही इसको पूरे कंट्री में, पूरे देश भर में लागू किया जाएगा। तो, अ, अभी एज अ पायलट प्रोजेक्ट कुछ स्कूल्स में ही Open Book Exam होगा और उसके सारे जो साइड्स हैं उसको एनालाइज करने के बाद ही इसको पूरे देश में अप्लाई किया जाएगा। तो फ़िलहाल ये एज अ पायलट प्रोजेक्ट है। हाँ, एक और मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि जो हमारी बोर्ड क्लासेस हैं, मतलब tenth and twelfth board exams में अभी ये OBE pattern लागू नहीं किया जाएगा। और तो ये जो लोकल क्लासेस हैं जैसे कि नाइन्थ है, एलेवेंथ है, उसमें O, OBE pattern के थ्रू एग्ज़ाम लिया जाएगा। वो भी अभी एज अ पायलट प्रोजेक्ट कुछ ही सिलेक्टेड स्कूल्स में ये इस पैटर्न पर एग्ज़ाम होगा, not in all schools. CBSE कब इसको देश भर में लागू करेगा नहीं करेगा, उसके लिए इसके दोनों ही पॉजिटिव नेगेटिव साइड्स देखने के बाद डिसीज़न लिया जाएगा और उसके बाद ही हमको आगे की अपडेट मिलेगी। अब बात करें कि OBE किन सब्जेक्ट्स में, नाइन्थ इलेवेंथ के किन सब्जेक्ट्स में OBE pattern यदि लागू होता है तो किसमें लागू करेंगे। तो देखिए नाइन टेंथ के लिए मैथ्स, इंग्लिश और साइंस में कह रहे हैं कि OBE pattern लाया जाएगा और इलेवन ट्वेल्थ में जो OBE pattern आएगा वो इंग्लिश, मैथ्स और बायोलॉजी के लिए रखा गया है। आ, और एक बात, यदि OBE pattern लाते हैं तो इसी सेशन से जो एग्ज़ाम्स होंगी वो नवंबर दिसंबर में रखी जाएंगी OBE pattern के थ्रू। ऐसा अभी आ, उम्मीद है कि आ, जो यदि OBE pattern लाया जाता है नाइन्थ और इलेवेंथ में इस सेशन में, तो न, उनकी एग्ज़ाम्स नवंबर दिसंबर में कंडक्ट की जाएंगी। बट अभी जो भी इन्फॉर्मेशन है, आगे जो भी डिसीज़न होगा वो CBSE से हमको मिलता रहेगा और टाइम टू टाइम आपको मैं उन अपडेट्स से आपको इंट्रोड्यूस कराती रहूँगी। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए।